आप सभी लोगों का हमारी शेमास कार्णिंग में बहुत बहुत शागत हैं आज मैं ऐसी फ्लावर वाइन की कटिंग लेके आई हूँ जो आप इस महीने जैसे की जुलाई अगस्त में लगा सकते हैं या फर्वरी एंड मार्च के महीने में लगा सकते हैं और ये कटिंग से ही थ्रू ग्रो हो सकती हैं और इनको आप लेना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिस बॉक्स में लिंक भी डाल दी हैं बहुत से फ्रेंड्स कहते हैं कि उन्हें हाँ नर्सरी में नहीं मिलती हैं तो इनको आप लिंक की द्वारा खरीश सकते हैं बहुत ही खुबस्पर वाइन है इनको अपने घरों में आप टेरेस पे बालकमी में कहीं पे भी लगा सकते हैं ग्राउन में लगाती तो और अच्छी गूर्थ होती हम टेरस पे भी लगाते हैं उसकी भी बहुत अच्छी गूर्थ होती चाले सेंस का पॉट दीजिएगा चलिए स्टार्टिंग करते हैं नमबर वन से रोज रोज भी वाइन की तरह आती है मैंने इसमें लिंक रख्या आप ले सकते हैं बहुत से फ्रेंड ने काया कि इसकी रोज की वाइन कैसे होती देखिए मैंने लिंक दिया आप वहां से पच् के इसमें इस वाइन में जो फ्लावर के साथ साथ रेसे से आते हों कैट की तरह पंजिक तरह होते हैं बिल्कुल जगड लेते हैं किसी दिवाल पे या किसी जगए आपको उसको कड़ा करना है तो इसलिए इसका नाम पढ़ा है कैट के तरह हैं इसको भी आप बहुत वाइन अच्छी फ्लावरिंग करता है स्टैमक टिकोम बहुत अच्ही फ्लावरिंग करते हैं पर्मनेंट फ्लावरिंग उरस या इसको भी अपने घर ने लगाई यह आपके नर्ज़री से कहीं से मिल जाएं वहाँ से लिग द्वारा आप मोरे ले सकते हैं आप जो वाइन दिखा रही है वो भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग वाइन है कलर की वरिटीव देख जाद आपको नहीं मिल फाएगी इसलिके फ्रेड और वाइट में इसका शेड होता है और थोड़ा सा पिंक में मिल जाएगा आपको बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करता है नहीं देखें पिंक थोड़ा शेड होता है और इसको भी इसलि अपने गवर में लगा सकते है आप इसको 40 संस के पौर्ट से बिकनि के स अब आदाते हैं आलमंडा आलमंडा की फ्लावरिंग बहुत अच्छी मैंने और इसके कलर की एक यह वराइटी होती है यह लो बहुत ही प्यारा कलर होता है। बहुत अची फ्लावरिंग करता है। अब आते हैं पंडोरा-Pandora की कई वराइटी तो होती हैं जैसे वाइट है मैंने आपको मिलेख़ा है अपने गार्डन में लगए हुए और इसकी कलर पिंक भी ब्हुत प्यारा लगता है कोसूरत लगता तो सकते इसको आप 20 से बोट में सिंट कर सकते हैं बहुत अच्छी सर्वाइफ करेगा सालहों साल आपको फूल इसको क्रिस्न कमल घंucking गया सिर्ण वर्यटीच कलर के थी मिलगे दाएं 123 actually कलर का उटार भी आएड़िड़ां के तरह फूल खिलता है और पर्मनेंट प्लांट समझ लीजिए और कम केर मांगते हैं हम प्लांट को केर करते हैं इतनी जादा कुछ प्लांट की केर जादा मांगते हैं कुछ कम मांगते हैं ऐसे प्लांट होते हैं तो आप इसको भी लगा सकते हैं अब यह बहुत ही प्यारा flower mind villa बहुत ही अची flowering करने वाला है और थोड़ा costeer मिलता है ये flower wine जल्दी मिलती नहीं है और बहुत प्यारे-प्यारे इसके color होते हैं इसको भी आप cutting की तो भी मिले सकते हैं लगा सकते हैं या नर्सरी से भाई करके भी लगाते, सीजन बहुत अच्छा है, इनको लगाने का स्टेंप सारी फ्लावरी प्लाउट बहुत अच्छे सफाइफ करते हैं, आप मैं जो आपको दिखाऊंगी, आपको टिंक की त्रोबी इसको लगा सकते हैं, आपके रिलेटिव में कहीं पे भी तो हर जगे मिल जाता ह है, मदुमालती, इसको भी एजली लगा सकते हैं, और मेरे टायरस पे दो वायरेटिके लगे हुए, बहुत ही खुबसूरत लगते हैं, चलिए सिंस का पॉट दीजिए, और इनी सीजन में इसको खाद दीजिए, दीके बहुत ही प्यारी फ्लावरिंग मिलती है, मैंने आप बहुत ही प्यारे फ्लावरिंग मिलते हैं, इसकी फ्लावर आपको पूरी चत या टैरस या बालकनी को भर देते हैं, अगर ग्राउन में लगाएंगे तो इसको बहुत अच्छा मिलने वाला और पॉट में लगाएंगे तो बहुत प्यारा रिजल्ट मिलने हैं, कि खाद औ आप इसको टैरस पे या किसी जगह लगा सकते हैं, साथ इसके फूल जब खिलते हैं तो बहुत ही प्यारे लगते हैं, आपको इसके फ्लावरिंग मार्स से स्टार्टिंग हो जाते हैं, रिनी सीजन के लास ट्रिफ तक यह बहुत प्यारे फ्लावरिंग करता है, अप राज बहुत सारी flowering की हैं जिसे मैं आपको अपडेट करती रहोंगी इनको आप कटिंग की थो मार जुलाई से लेके अगस तक बहुत अच्छे से लगा सकते हैं इनकी flowering भी बहुत अच्छी होती तो इनको आप पेंसिल की साइस में कटिंग सेड़ में लगया ये फिर देखे रज कितना अच्छा मिलने वाला हैं बार इसमें सारी कटिंग बहुत इसली सर्फाइफ करती हैं तो जो आपको मैंने लिंक दिया आप वहां से बाय कर सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाना जरूर याद जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके थैंक पर वाचिंग मैं वीडियो बहुत बहुत धन्यवाद